आज सुबह जब मैं वॉक पर गया तो मैंने देखा कि एक आदमी मुझसे करीब 300-300 मिटर की दूरी पर आगे दोड़ रहा है तो मेरी मन में खयाल आया कि यह आदमी मुझसे आगे क्यों दोड़ रहा है मुझे उसके आगे होना चाहिए तो मैं दोड़ने लगा उसे हराने के लिए तेज दोड़ने लगा हापने लगा लेकिन मैंने आखिरकार उसे हरा दिया हराने की जो खुशी थी वो मेरे अंदर थी मैंने पलट कर उसे देखा तो देखा कि वो आदमी उसे तो कुछ पता ही नहीं था कि मैं उसके साथ competition कर रहा था वो अपनी धुन में दोड़ रहा था लेकिन मुझे realize हुआ कि मैंने इस competition के चक्कर में क्या खोदिया मैंने उस साड़े 300 मीटर की जो धूप थी वो खोदी वो जो oxygen थी वो खोदी जो मुझे walk करते हुए मिलती जिसे मैंने तोड़ कर खतम कर दिया वो खूबसुरत चेहरे वो हारिया ली वो खोदी तो हम असल जिंदगी में भी वही कर रहे हैं हम क्या करते हैं हमारे पडोसियों के साथ हमारे कुलिक्स के साथ एक competition पैदा कर लेते हैं अरे उसके पास तो बड़ी गाड़ी है उसके पास तो बड़ा घर है हम किष्टों पर घर लेते हैं हम किष्टों पर गाड़िया लेते हैं और फिर जिंदगी भर वो किष्ट चुकाते रहते हैं उसका बच्चा तो बड़े कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ रहा है, हम करजा लेकर अपने बच्चे को ऐसे ही स्कूल में डालते हैं, अगर कॉंपिटिशन करना है तो अपने आपके साथ कीजिए, अपना बेहतर वर्जन बनाने के लिए, ना कि किसी और के साथ, थैंक यू, ह अपी दिवाली